Namaskar doston, शिवजी की पूजा से हर प्रकार के कष्ट दूर होते हैं। आमतौर पर लोग शिवजी की कृपा पाने के लिए दूध, दही, शहद, फूल इत्यादि अर्पित करते हैं। मान्यता है कि ऐसा करने से भगवान शिव की विशेष कृपा प्राप्त होती है, जिसके जीवन में हर दुख दर्द दूर होते हैं। इसके अलावा भी कई ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें शिवलिंग पर चढ़ाना बहुत ही शुभ माना जाता है। आइए जानते हैं कि शिवलिंग पर किन दस पत्तों को अर्पित करने से अपार धन संपत्ति की प्राप्ति होती है और हमारे दुख दर्द दूर होते हैं। चलिए जानते हैं। सबसे पहले बात करते हैं अशोक के पत्ते की। अशोक का पत्ता शोक का नाश करता है, साथ ही शिवलिंग पर अशोक के पत्ते अर्पित करने से संतान सुख की प्राप्ति होती है। संतान से कष्ट मिल रहा है या संतान दूर है तो उसकी कामना के लिए भी शिवलिंग पर अशोक के पत्ते अर्पित करने चाहिए। इसके अलावा धन लाभ की कामना के लिए भी शिवलिंग पर अशोक के पत्ते अर्पित करना शुभ होता है। इतना ही नहीं, घर में अशोक का पेड़ लगाने से शोक, दुख और दरिद्रता का वास नहीं होता। जो लोग आर्थिक संकट से घिरे हुए हैं, उन्हें अशोक के पेड़ की जड़ को लाल या सफ़ेद रेशमी कपड़े में लपेटकर कार्य क्षेत्र पर या बिजनेस वाले स्थान पर रखना चाहिए। ऐसा करने से बिजनेस और रोजगार में लाभ होता है। आम के पत्ते। अगर दुर्भाग्य पीछा नहीं छोड़ रहा है तो शिव भक्तों को शिवलिंग पर आम के पत्ते जरूर अर्पित करने चाहिए। शिवलिंग पर आम के पत्ते अर्पित करने से दरिद्रता दूर होती है, साथ ही ऐसा करने से अपार धन संपत्ति की प्राप्ति होती है। भांग धतूरे के पत्ते। भगवान शिव को धतूरा और भांग अति प्रिय है। मान्यता है कि शिवजी को भांग और धतूरे के पत्ते अर्पित करने से शिवजी प्रसन्न होकर भक्तों की हर मनोकामना पूर्ण करते हैं। अनार के पत्ते। किसी भी प्रकार का दुख दर्द है या कार्यों में रुकावटें आ रही हैं या फिर परिवार में सुख शांति नहीं है तो शिवलिंग पर अनार के पत्ते जरूर अर्पित करें। साथ ही अनार के रस से शिवलिंग का रुद्राभिषेक भी करें। इसके अलावा अनार की लकड़ी से किसी तरह का यंत्र बनवाना भी शुभ होता है। घर की सीमा के बाहर अनार के पेड़ पूर्व पश्चिम में लगाना शुभ होता है। इसके अलावा परिवार में सुख शांति के लिए शिवलिंग पर अनार के पत्ते जरूर अर्पित करने चाहिए।
बरगद के पत्ते। बरगद के पेड़ को त्रिमूर्ति का प्रतीक माना जाता है। बरगद के पेड़ की छाल में विष्णु, जड़ में ब्रह्मा और इसकी शाखाओं में शिवजी का वास होता है। यही वजह है कि बरगद के पेड़ को शिवजी का प्रतीक माना जाता है। ऐसे में बरगद के पत्ते भगवान शिव को अर्पित करने से दुर्घटना से रक्षा होती है। किसी गंभीर रोग में आयु संकट भय कम हो जाता है। ऐसे में शिव को बरगद के पत्ते अर्पित करने से दुर्घटना से भी रक्षा होती है। बेल के पत्ते, ये तो आप सभी जानते ही हैं, बेल के पत्ते भगवान शिव को अति प्रिय हैं। बेलपत्र का त्रिकोण आकार भगवान शिव के तीनों नेत्रों का प्रतिनिधित्व करता है। ऐसे में पति पत्नी जोड़ों में हर सोमवार को शिवलिंग पर बेलपत्र अर्पित करें तो वैवाहिक जीवन में कभी कलेश नहीं हो सकता, परिवार में कभी लड़ाई झगड़े नहीं होंगे और प्रेम बढ़ेगा। शिवलिंग पर तीन से लेकर ग्यारह बेलपत्र चढ़ाना शुभ होता है। बेल के पेड़ के नीचे दीपक जलाने से ज्ञान की प्राप्ति होती है। शमी का पत्ता। शनि की महादशा साढ़े साती या ढैया चल रहा है या कुंडली में शनि शुभ स्थिति में नहीं है तो शिवलिंग पर शमी का पत्ता जरूर अर्पित करें। घर में शमी का पौधा पश्चिम दिशा में लगाना चाहिए, इससे कुंडली के कई दोष खत्म हो जाते हैं। इसके अलावा शमी का पत्ता शिवलिंग पर चढ़ाने से रोग और कलेश से मुक्ति मिलती है, साथ ही विरोधी नुकसान नहीं पहुंचा पाते हैं। अगली बात करते हैं नीम के पत्ते की। जो लोग लंबी बीमारी से पीड़ित हैं उनको रोग में आराम पाने के लिए शिवलिंग पर नीम के पत्ते जरूर अर्पित करने चाहिए। मंगलवार के दिन नीम के पेड़ में जल अर्पित करके चमेली के तेल का दीपक जलाने से अमंगल नहीं होता है। आक के पत्ते। अगर जीवन में किसी से भी मनमुटाव है या कलेश है तो शिवलिंग पर सफ़ेद मदार के पुष्प या आक के पत्ते जरूर अर्पित करने चाहिए। मान्यता है कि आक के पत्ते में भगवान गणेश का वास होता है। आक का पौधा अगर घर के सामने हो तो उसे शुभ फल देने वाला माना गया है। आक के पौधे से किसी भी तरह की नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव व्यक्ति, घर या परिवार पर नहीं पड़ता है। इसके अलावा आक का फूल शनि देव को भी प्रिय है। कुंडली में अगर शनि दोष हो तो आक के फूल से शनिदेव की उपासना करनी चाहिए।
दोस्तों, हमारे भोलेनाथ तो बहुत भोले हैं, उन्हें तरह तरह के उपाय करने की कोई आवश्यकता नहीं। भोलेनाथ तो प्रकृति के भी प्रेमी हैं। आप चाहें तो इन पत्तों को भी चढ़ा करके भगवान भोलेनाथ की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। ये थी हमारी जानकारी। उम्मीद है कि हमारी दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें। साथ ही कमेंट बॉक्स में अपनी राय भी अवश्य दें। आपकी राय हमारे लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। धन्यवाद।